सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि वीवो की तरफ से एक लेटस्ट स्मार्टफॉन लाँच हो गया है उस स्मार्टफॉन का नाम है वीवो वी-19 चीन की स्मार्टफॉन मैनमिफेक्चरिंग कमपनी वीवो ने अपने लेटस्ट स्मार्टफॉन वीवो वी-19 को इंडिया में लाँच कर दिया है यूजर्स को इस फॉन में डूल सेल्फी कैमरा, HD डिस्पले और स्नेपड़गन 712 प्रोसेसर दिया गया है इस स्मार्टफॉन को मार्च के लास्ट में इंडियन मार्केट में लाँच किया जाना था लेकिन कोरोना वाइरस की वज़ा से लाँचिंग पर प्रभाप पड़ा और डेट को आगे बढ़ाना पड़ा वीवो वी-19 स्मार्टफॉन की प्राइस की बात करें तो यह स्मार्टफॉन 8GB RAM और 128GB स्टोरेज के साथ और 8GB RAM 256GB स्टोरेज के साथ मिलेगा यानि इसकी दो वेरियंट हैं जिसमें पहले वेरियंट की प्राइस 27,990 रुपीज और दूसरे वेरियंट की प्राइस 31,990 रुपीज रखी गई है इस स्मार्टफॉन को प्यानो ब्लैक, मिस्टिक, सिल्बर कलर अप्शन के साथ खरीदा जा सकेगा वहीं इस स्मार्टफॉन की सेल 15 मई से अमेजन, फिलिपकार्ट और कंपनी के ओफीसल वेबसाइट से स्टार्ट हो जाएगी तो अगर आप इस स्मार्टफॉन को खरीदना चाहते हैं इसका लिंक हम नीचे डिस्किप्शन में दे देंगे वहाँ से जाके आप आसानी से इस स्मार्टफॉन को खरीज सकते हैं अब बात करते हैं इस स्मार्टफॉन को मिलने वाले ओफर्स की तो HDFC बैंक के क्रेडिट और डेविट कार्ड के लिए इस स्मार्टफॉन के खरीदारी करने पर 10% केशबेक मिलेगा इसके अलवा इस स्मार्टफॉन को नो कोस्ट EMI के साथ भी खरीदा जा सकेगा साथी कंपनी कस्टूमर्स को इस स्मार्टफॉन पर वन टाइम स्क्रीन रिप्लेस्मेंट देगी वहीं दूसरी तरफ जियो अपने कस्टूमर्स को इस स्मार्टफॉन की खरीदारी पर 400 बी दिया गया है साथ ही ऐस फॉन में बहतल परफॉमेंस के लिए स्नेप ड्रगन 712 प्रोसेसर दिया गया है वहीं है स्माटफोन ακology 10 बेस्ड है डिचेस के बात करें तो इस फॉन में क्वार्ड कैमिरड करें के मार्ण इमरी केमरा और 8MP का Dual Selfie Camera दिया गया है VOV19 के बैटरी और Connectivity Features की बात करें तो इस phone में 4500mAh की बैटरी दी गई है जो की 33W Fast Charging को सपोर्ट करती है इसके अलावा Connectivity Features में यूजर्स को Bluetooth 5.0, Wi-Fi, GPS, OTG, USB Type-C जैसे Connectivity Features दिये गए हैं तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर फ्यूचर में आप इसी टाइप की और टेक वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी और जोड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आपको इस हुजाब सेजिशन देना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिलकुल ना बूले हैं और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिलकुल ना बूले हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स